चाह का पाल धारिणी नमो तारे नमो तारे चिराग्त तारे नमो तारे नुदिवा दाकनी शाकनी भूत पलीता सौसो कोस दूर भजाया चंडी तारा फिरे ब्रह्मानली तुम तो तीन लोग की जननी जैजय मात तारा घर बार चाड़ा लगेना ट्रैन भाडा श्रिनाज जी गुरुजी को अलाखादेश, मा भगवती को अलाखादेश, राची वाले भाहिरब बाबा को अलाखादेश बहुत मात पूर्ण विशा है आज का, मैंने लिखा है कि इसके बिना सिध्धी प्राप्त नहीं होगी ये कौन सा मंत्र है? ये मंत्र है नील तारा का, कौन है नील तारा? तारा शब्द सुनते ही, बहुत लोगों को लगता है कि बुद्धिष्ट या तिबित्तिन का कॉपी राइट है लेकिन मा तारा भारत में विराजिती है, दो कहानी है इसको ले करके एक तो की मा का जनम हिमाचल में हुआ था, वहाँ से आ करके वो तारा पीट में बैटी दूसरा की वशिष्ट मुनी उनको चाइना से ले करके आये थे और उनको पहले स्थापित किया था बिहार में आज भी बांका जिला के आसपास में मा तारा का मंदिर है, कच्चा कही है और उसी में मा विराजती है और मा ने उनसे वचन लिया था कि आप मेरे बारे में किसी को नहीं बताओगे मुनिवर ने अपनी अर्धांगनी को बता दिया कि मैं तारा को ले के आया हूँ उसके तारा मसानी हो गई और वही मसानी सवारूप हम मा तारा का देखते हैं तारा पीठ में, ठीक है तो मातारा के विबिन रूप है, जैसे हम लोग मानते हैं महामाया के बहुत सारे रूप है और एक ही महामाया का अलग-अलग रूप को अलग-अलग तरीके से पूछते हैं, मतलब वही दुर्गा, वही भुमनेश्वरी, वही माकाली, वही लक्ष्मी, वही सरस्वती, वही ग मा का नील सरूप, नील तारा, नील तारा को ही सरस्वती मना गया है, ठीक है, और मा नील तारा की साधना से ही साधक की बुद्धी जागरित होती है, अभी मैं देख रहा था, पिछले दो-तीन वीडियो में, लोग ऐसा मुझे लिख के भेज रहे थे, कि गुरुजी बहुत ब इसका मतलब कहीं ना कहीं साधने में कोई तुरूटी हो रही है, तो साधने में यही तुरूटी हो रही है, कि हम लोग स्टेप वाइज अभी नहीं जाते हैं, हम लोगों के गुरु ने हर तरीके से स्टेप वाइज साधना बताईती, तो उसी में शुरुवात की साधना हम तारा का साधना होता है, तो तारा में नील चुमा की दे लिटना का मंत्र करके हो वियुकराई už मंसुना तो हमने थना मंत्र करें लाई देखके और फिर आप जाप करते हैं जब आप ऐसा करते हैं तो आपने जहां वो मंत्र लिखा वो कागज आपका सिद्ध हो जाता है और कुछ सिद्ध नहीं होता ना आप सिद्ध होता है ना इश्ठ सिद्ध होता है ना माला सिद्ध होता है ना कर आपका सिद्ध होता है इसल नीलतारा का मन्त्र है, ये विद्ध्यार्थि selective के लिए बहुत महत् पूर्ण है, जो विद्ध्यार्थी है, वो अगर 108 भर नीलतारा का मंत्र जपेंगे तो नीलतारा बिलकुल ही खुश होगी और उनका जो बुद्धी है वो तेज बनेगा और उसको हमेशा याद रहेगा जो भी चीज़ वो याद करेगा, ठीक है, नील तारा का मंत्र बहुत ही सिंपल है, इसको आप लोग लिखने में तीन बार बता रहा हूँ, 9 दिन तक इसको रात में आप 11-11 माला करेंगे, पहले याद कर लीजेगा, ऐसे तो मत्र बहुत असान है, रुद्राक्ष पर या करमाला पर इसको 11-11 माला कीजेगा, दसवे दिन इसको आहुती दीजेगा, दिन देखके शुरू कीजेगा, शनिवार बहुत अच्छा दिन होता है मा के लिए, तो शनिवार से शुरू कीजेए, या फिर अभी जो नवरातरारा उसमें 9 दिन में आप इसको सिद्ध करके, दसवे दिन आप पूर्णा होती दे दीजेगा, उसके बाद आपको मंत्र बिल्कुल तोते की तरह याद होगा, बिल्कुल ही साफ, आप हमेशा धन्यवाद दोगे कि रूद्रनाजी ने काम का चीज़ दिया था, तो नील तारा के सिद्धी आप करिए, और मेरा जो किताब है, फिर से मैं उसका प्रचाल कर दे रहा हूँ कि A Handbook for Paranormal Investigator, ये Amazon और Flipkart और Snapdeal और जिस जिस पे भी आप चाहोगे, पूरे विश्व में हर जगा आपको मिल जाएगा, जो मुझसे बात करना चाहते है, जिनकी कोई समस्या है या फिर कुछ साधना के विश्या में मुझसे जानना चाहते हैं, वो Google Play पे जाकर के, Call Me for App डाउनलोड की करेंगे, उसमें रूदरनात सर्च करेंगे, मेरा प्रोफाल आएगा, अब उससे मुझे डारेक्ट काल कर सकते हैं, मैं फोन नंबर नहीं देता हूँ, ठीक है, क्योंकि क्या होता है, देखो, मैं आज बता भी दे तो वो तो आपको ध्यान में रखना चाहिए, आप क्यों सोस्के हो कि सादक को सब कुछ फ्री में मिल जाता हूँ, और वो अपना समय पे आपके लिए फ्री में तो जबकि दुनिया के हर चीज के लिए आप पैसे रहते हो, याद रखना फ्री में सब जाल बिचता है, और यह मेरा वाटसप नमबर है, अगर मुझसे बात नहीं हो पाई तो इसका मेसेज पोड़िएगा, मैप से बात कर देंगा, डिरेक्ट कॉल मा करें, आप सभी को आज के लिए, अलाख आदेश, मा नहील तारा, आप लोगों के तुन्दी को बहुत ही तुनित रहे, आदेश आदेश बात के ऊ watches को आदेश